असलाम अलेकूम, वेलकम बैक टू माई चैनल अगेन, कैसे हैं आप सब, उमीद है कि सब खेरियत से होंगे और बहुत मज़े में होंगे, तो लास्ट विलॉग में मैंने आप लोगों को ये केक की पिक्चर शेयर की थी, और लास्ट में मैं बताऊंगी इस वीडियो के, कि य आप लोगों को सब को नजर आई ही रहा होगा कि हापी बर्दे थी, तो किसकी थी ये आपको लास्ट में पता चलेगा, अभी आप मेरे इस केक की रेसिपी देखिए जिसका नाम है, सौफ्ट चॉक्लेट केक, इसमें सब कुछ एक साट डालना होता है, बहुत एजी होता है बहुत जल्दी बन जाता है, सिंपल आप देख रहे हैं, मैंने दो एग्स लिये थे, और वन कप के करीब मैंने इसके अंदर पावडर शुगर क्योंकि मैं बस अविलिबल थी, और साथ में मैंने एक पिंच सॉल्ट का लिया था, और वन कप ही मैंने इसके अंदर, चाहें तो आप वन कप से थोड़ा सा कम करनें, बटर ले लें, लेकिन क्योंकि मैंने इसके अंदर कुकिंग वाइल लिया था, तो थोड़ा सा हल्थ के पॉंट इफ यू से हम लोग देखते हैं, तो इसलिए, फिर मैंने इस स्टेज पे वन कप का रिशु रखा है, यानि कि टू क असमारा करी थी, उसको बीटिंग का बहुत शौक है, तो मैंने का कि चलो फिर असमारा तुम ये काम करो, और यहां पर वो एड़ कर रही है, इसके अंदर, वैनने एसंस, जो कि मैंने पाकिस्तानी शॉप से लिया था, उसकी जो फ्रेग्नेंस होती है, वो थोड़ी सी शार होती है, तो मुझे वो जादा पसंद है, और यहां पर मेरा 1 cup ही मैदा है, और 3-4 cup आपको साइट पे नजर आ रहा होगा, कोको पावडर है, और इस मैदे के अंदर मैंने तक्रीबन 1.5 टीस्पून के करीब मैंने बेकिंग पावडर डाला है, और पिंच ऑफ सॉल्ट है, म बहुत जादा सॉफ्ट बनता है, और बहुत ही डिलिशियस होता है, और इस में जो है, वो लास्ट में यह भी जाएगा, कोई भी कॉफी का ब्रैंड हो, मैं इस वख यहां पर नेस कैफे यूज करूंगी, और नेस कैफे के अंदर थोड़ा सा हॉट मिलक अंदर डाल के मैं जाल रही हैं, तो इस वज़े से क्योंकि मैं भी जल्दी में थी और रात बहुत हो चुकी थी और असमारा की फर्माइश थी कि मामा केक तो बनना ही है, वरना मेरा मूट कोई नहीं था केक बनाने का, तो वो कह रही थी नहीं लाजमी जो हम केक बनाएंगे ना, और फिर हम करेंगे लेकिन बनाएंगे आज ना, तो इसको मिक्स कर देंगे, बहुत एजी रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत जादा यह नहीं होता कि आपको हर चीज बार बाद में यूस करनी है, और यहां पर जैसे कि आप देख रहे हैं, गवाला ब्रैंड में यूस तो एक्चली मैं पूरे लास्ट वीक से अब तक मैंने इतनी जादा वीडियो अप्लोड नहीं की, थोड़ी सी मैं अपसेट चल रही थी, थोड़ा डिप्रेशन था, और कभी कबार हो जाता है ना आपको, तो फिर मैंने सोचा कि यार अभी एक साती में जो है वो वीडियो जो है वो थोड़ी बड़ी करके उसको अप्लोड करूँगी, तो प्लीज आप लोग लास्ट तक इसको जरूर देखेगा, क्योंकि इसमें आपको ये पता चलेगा कि किसकी बढ़ दे थी, तो बस फिर यहां पर अच्छे से जैसे कि आपको नजर आ रहा है, मैंने इसको ब लगा लें, अगर वो नहीं है, तो कोई बात नहीं है, आप ये सिंपल ग्रीस करने के बाद थोड़ा सा फ्लार जो है, उसको डर्स्ट करें और उससे भी बहुत अच्छा बन जाता है, और फिर उसके अंदर मैंने ये जो मेरा केक का बैटर था, जो कि बहुत अच्छा सा च करना बहुत जरूरी होता है, ताकर कोई एर बबल्स अंदर ना बने, तो आप लोगों को पता ही होगा, जो लोग केक बनाते हैं, उनको बहुत अच्छी तरह से पता होगा, अच्छा मेरा ओवन जो था वो 200 पे मैंने उसको प्री हीट कर दिया था, 200 डिग्री सेंटीग्रे तो यहां पर अल्विडी मेरा वो जो केक है, वो मैंने अंदर डाल दिया है, जैसे कि आपको नजर आ रहा है, और मेरी यह टिप है कि मैं 180 पे यूज्वली ये केक बेक होता है, लेकिन मैं पहले 200 पे करके 5 मिनिट्स और उसके बाद टेंपरिचर थोड़ा सा डाउन कर दू और ये देखें ये है ये है केकेक मैं बिल्कुली कि मैंने कोई किरी है, वेश्वल मेरा प्लेन केक है, जा पेक हैअट ये लुजे पेघर का थार है वित राधा है, बहुत ही मज़आट ये ऑन बनिया की त counterpart का यूश्वली ये फिरे लुज जल्दी साहिज एकिश की अपक यह प्लिए आप लोगों को लास्ट में पता चलेगा तो इसके लिए आप लोगों को मेरी वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है वैसे चाहें तो आप स्किप करके भी देख सकते हैं जुस्ट मैं तो एज अफ वर्न ये बात कह रही हूं तो यह इसान के अपनी च्वाइस होती ही वो देखे ना देखे और बस यही मैं कहूंगी कि प्लीज आप लोग जरा मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजेगा और अगर आपको यह मेरे केक की रेसिपी पसना आई है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा यह बहुत जरूरी होता है क्योंकि देखे इन सब चीजों में बहुत टाइम लगता है तो बस सिंपल मैंने जो है वो यहां पर अब यह दूसरा दिन स्टार्ट हो चुका था साटरड़े और हम लोग कहीं जा रहे थे यूजुली ऐसा छास तो कहीं जाते नहीं है ग्रॉसरी के लिए जाते है और आप लोगों को पता है कि ग्रॉसरी यूजुली जो है वो मैं ड ही हिंग सकते हैं वैसे तो और भी बहुत सारी ही है लेकिन गर के करीब वाली थी इतनी करीब थी के बाइकार आप जा सकते थे और अब पर कुछ मसाले थे शान के मसाले और डिफरेंट मसाले तो फिर होता है यह एक चीज खरीदने के लिए जाते हैं या एक या दो चीज़ें और फिर आप बहुत सारी चीज़ें उठाते हैं क्योंकि फिर वह लगता है कि यार जैसे आप पाकिस्तान में या इंडिया में या उखतलिफ यहां पर अशियां थी और जो बीच में कुछ चीज़ें खतम हो जाती हैं या कोई भी ऐसी चीज़ें तो बच्छों के साथ जब मैं स्कूल से वापस आती हूं तो मैं ले लेती हूं तो अकसर कुछ ना कुछ आप लोगों को पता ही है कि वह खतम रहता है और आ कभी कबार आ भी जाती है यहां पर लेडल वागरा में लेकिन बहुत काम आती है और यह कुछ टेमाटर लेना है आपको पता है ना कि हम और मेरे हजबन जब भी कभी अगर चले जाते हैं शौपिंग के लिए कुछ मजे बहुत जल्दी मंगवाना होता है अमर्जंसी में त जादे तर चीजों में हमारे हाँ टेमाटर और अनियन लाजमी डलता है ना और जो स्पेशल हमारी जो लाक ट्रेडिशनल डिशे है उनमें तो बहुत जादा ही होता है और बस किछ चीजें थी तो मैंने दिखाया कि यह एक्चुली जरा सा घर से मेरे दूर है चाहूं तो म इस दिन तो लाजमी जाना है कोई बात नहीं अगर कुछ ना भी लेना हो लेकिन ग्रॉसरी शॉपिंग के लिए जाना है ना अगर कहीं और स्पेशल आपको ना जाना हो एक्चुली मुझे अपने घर का जो है वो सोफा भी चेंज करना था तो उसकी विज़े से भी टाइम इसा गुजर जाता है विएन के वीकेंड डो दिन आते हैं और ऐसे गुजर जाते हैं कि आपको पता ही नहीं चलता है तो यहां पर मैं कुछ बनाना ले रही थी और मैं कोशिश करती हूं यहां पर भी मैं और और बनाना लूँ वैसे तो दूसरे वाले भी ठीकी होते हो सकत जो भी आपके पास आर्टिकल है और वो आपने जो कुछ भी यहां से शॉप किया है वो जस्ट आप लगा दे तो वो स्कैन हो जाता है बारकूर से तो वो इसमाईल को मैंने लगाया थे इस काम के लिए कि चलो यार बच्चे तुम यह काम करो और क्यूंकि बच्चे बहुत एक्साइटेड असमारा भी बहुत करना चाहती है इस तरह कि कोई नहीं चीज होती है तो बच्चे को होता है कि चलो हम अपने आहाथ से करें तो बस सब कुछ हो रहा था और कुछ चीज नहीं भी मिलती है कभी इसमें तो वो ढूंडा पड़ता है तो यहां पर एक आप्शन होता है आर्टिकल सूख करके तो वहां पर आप लाइक उसकी स्पैलिंग लिख दें तो वो खुदबा खुदी लाइक वो चीज आ जाती है तो बस कुछ भी और मुझे अम्रूद इसकदर पसंद थे कि मेरी अम्मी तो लाजमी शॉपिंग पे जाती थी तो मेरे लिए जो है वो अम्रूद और जामून इस तरह की चीज़ें फालसे तो यह सब जो अपनी कंट्री की चीज़ें नहीं तो इनकी तो बाती और है और मैं हर ग् देखिया स्माइल को मैंने कैमरा दिया तो उसने इस तरह से तेड़ी तेड़ी सी उल्टी जो है वो वीडियो बना दी तो मैंने का यार अब मैं इसको एड़िट नहीं करूंगी जैसी है मैं वैसे ही डाल देती हूं तो बस फिर कुछ यहां पर चॉकले लेने के लिए हम औ तो उसको फिर मैं यह करती हूं कि कोई भी मेरे पास देट्स वगरा होती हैं खजूरें वगरा तो उसके साथ मैं फिर ले लेती हूं तो वो मुझे इतना ज़ादा उसका फर्ख नहीं लगता तो बस असमारा जो थी वो थक चुकी थी यहां पर जैसे कि आपको नजर आ रह पिर वो बहुत ज़ादा तंग करते हैं स्पेशली शॉपिंग के दौरान और जो बेसिक बड़ी बड़ी चीजे होती हैं तो बच्चों के साथ मैं नहीं कर सकती वापस आते बखना तो इस तरह की शॉपिंग बेसिकली मैं रखती हूं वीकेंड के लिए कि जब भी मैं जा मैं आया वा था तो इमैंने दो तीन उठा लिया था तो इस तरह से आप लोग भी किया करें तो काफी बच्चत हो जाती है कि तीन ये चार मैं एक साथ उठा लेती हूं जब कोई ऐसी ओफर आती है क्योंकि डूरिंग करोना टाइम में इसने इतना ज़ादा है ना कि मैं बस जाती है उसके बाद जब असर करना शुरू होती है तो फिर आपको नीम दाती है ना बहुत तो ये बहुत अच्छी टी है और हिबिस्कुस टी होती है आपको पता है वो बीपी कम करती है एक्चली मुझे इशू नहीं है बीपी का लेकिन पाकिसान में अक्सर लोगों को हो तो वो जो है वो मैं उसको अभी पर्मिशन नहीं देती है चोटी है ना कि मैं उसको ओवन में डालू तो ऐस सच हम मैं तो बहुत ज़दा शौकीन हूँ बड़ देज वगरा बनाने की बच्चों की भी मनाती हूँ लेकिन मेरे हजबन अच्छी इतना ज़दा कोई लाइक बच्चों की तो बना लेते हैं लेकिन बैसे कभी उनको उतना पसा नहीं है तो लेकिन मैं तो बही बनाती हूँ क्योंकि इनसान फिर और क्या रह जाती है लाइफ में अगर बिलकुल यह आप इस सरह से तो खतम ही हो जाएंगी हर चीज़ तो यह थी मेरी केक और आप देख और तो बस यह था यह थोड़ी बहुत हलकी पुलकी सेलेबरीशन हो जाती है तो इसमें लगता है कि हाँ बही जिन्दगी में कुछ रंग है वरना आपको पता है कितने सालों से अल्मोस्ट तू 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 यह आप तो तीन साल होने को हैं कि करोना है कि वो जाने का कुछ ना तो बच्चों की तो वैसे भी बनानी चाहिए ना ताकर यह यादगार दिन होती है और वह आप कभी भूलते नहीं है तो मुझे लगता है कि नहीं यह चोटी-चोटी से जो खुशियां होती है आपको जो है वो थोड़ा बना लेना चाहिए ऑफकोर्स इसलामिक पॉइंट शेयर करना मत बूलिएगा अल्ला हाफिज